Hello everyone, good morning, welcome back to our YouTube channel Ghaziabad Defence Academy. मेरा नाम है कुणाल सिंह और आज है आपकी बेटा second class of reasoning and the topic is order and ranking. ठीक है, कल हमने इसके बारे में पढ़ा था कि order रैंकिंग में हमने उनके दस बच्चों का एक ग्रुप लेके और जो उनका टॉप और जो बॉटम था उन दोनों के हिसाब से हमने फॉर्मूला देखा था और उसमें फॉर्मूला का एक बार मैं रिवाइज करवा देता हूँ कि अगर टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट आपको निकालना है और किसी एक बच्चे का टॉप रैंक और बॉटम रैंक दे रखा है तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट होता है टॉप प्लस बॉटम माइनस का वन। ठीक है, ये वही रिलेशन है जहाँ से आप अगर टोटल स्टूडेंट दे रखा है तो बॉटम रैंक निकाल सकते हो और टॉप रैंक और टोटल स्टूडेंट दे रखा है तो बॉटम रैंक निकाल सकते हो। ठीक है, यही एक, एक फॉर्मूला हो जाता है आपका। और आज हम नंबर ऑफ क्वेश्चंस करेंगे। कल हमने इसके दो टाइप के क्वेश्चन देखे थे। एक तो ये था कि एक order के हिसाब से आप कैसे एक दूसरे में रिलेशन फाइंड कर सकते हो कि कोई इससे बड़ा है कोई इससे छोटा है, तो एक order आ जाता है। ठीक है, एक रैंकिंग वाला था। रैंकिंग में ये था कि किसी स्टूडेंट किसी क्लास के अंदर इतने स्टूडेंट्स हैं और उसमें से किसी एक पर्टिकुलर बच्चे की ये टॉप रैंक है तो उसकी बॉटम रैंक क्या होगी। और मैंने आपको ये भी बताया था कि टॉप एंड बॉटम रैंक को आप रिप्लेस कर सकते हो लेफ्ट एंड राइट से। जब आप किसी रो के अंदर किसी बच्चे को खड़ा करते हो, forty forty strength of student है, तो आप उसमें अगर किसी के लेफ्ट से ये वाली पोजीशन है तो राइट से पोजीशन क्या होगी, वो सेम ही है जैसे टॉप एंड बॉटम की होती है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। अभी हम नंबर ऑफ क्वेश्चंस करेंगे और जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है कि Tarun is older than Raghav but younger than Manav. Tarun है वो ओल्डर है किससे, राघव से, बट यंगर देन, इसका मतलब तरुण जो है ना, तरुण मैंने इसको टी से कर दिया, ये राघव से तो बड़ा है बट किससे, मानव से छोटा है। और कल मैंने आपको एक, एक इनके रिलेशन के बारे में बताया था, जो ये जो साइन हम यूज कर रहे हैं कि अगर इसका साइन है, अगर मैंने लिखा ए बी, इसका मतलब ए बड़ा है बी से, जिधर ओपन होता है एरिया वो बड़ा, जिधर छोटा होता है वो छोटा। और अगर सी और डैश कर लिया, इसका मतलब सी छोटा है किससे, डी से। इसका अपोजिट भी बोल सकता हूँ कि D is greater than C and C is smaller than D, इसका मतलब A is greater than B and B is smaller than A. ठीक है, एक ही मतलब है। तो मैंने क्या बोला, Tarun is older than Raghav, तो तरुण राघव से बड़ा है तो उसके लिए ये वाला साइन हो जाएगा, बट यंगर देन मानव, इसका मतलब मानव किससे बड़ा हो गया, तरुण से बड़ा हो गया। तो Tarun, Manav is greater than Tarun, मतलब older than Tarun, Tarun is older than Raghav. ठीक है, ये हम तीनों के बीच में रिलेशन फाइंड कर लिया। आगे है Tarun is older than Raghav Gagan. देखो तरुण जो है ना, तरुण वो गगन से बड़ा है, but Tarun is older than Gagan but younger than Manav. इसका मतलब तरुण जो है मानव से तो छोटा है लेकिन गगन से बड़ा है। अब देखो आपने क्या देखा, यहाँ भी तरुण से बड़ा एम आ रहा है और यहाँ भी तरुण से बड़ा एम आ रहा है, इससे छोटा जी है, इससे छोटा आर है, तो इन दोनों के बीच में तो हमें से रिलेशन पूछा नहीं गया, तो हम इसके बारे में फाइंड करने कहेंगे। बोला गया हु इज द ओल्डेस्ट. अब देखो तरुण से बड़ा यहाँ पे मानव है, यहाँ भी तरुण से बड़ा मानव है, ये राघव से बड़ा तरुण, तरुण से बड़ा मानव, गगन से बड़ा तरुण, तरुण से बड़ा मानव, इसका मतलब मानव बेटा क्या हो गया आपका, ओल्डेस्ट हो गया। तो मानव क्या हो जाएगा आपका, oldest, option number आपका सी आ जाएगा। ठीक है, आप ऐसे कोई भी फाइंड कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं question number two, if Upkar is taller than Anita but shorter than Bharat. ऐसे बहुत टाइप के क्वेश्चन आएंगे कि जो उपकार है वो अनीता से तो बड़ा है बट शॉर्टर देन भारत, तो क्या हुआ, भरत उपकार से बड़ा हो गया, उपकार अनीता से बड़ा हो गया, बड़ी बड़ा हो गया। Anita is just tall as Siddhant, इसका मतलब अनीता जो है वो किसके बराबर है, सिद्धांत के बराबर है। इसका मतलब देखो इसने बोला Anita is as just as tall as Siddhant, इसका मतलब जितनी हाइट आपकी अनीता की है उतनी हाइट सिद्धांत की है। तो इन दोनों को मैंने इक्वल का साइन लगा दिया। इक्वल का साइन मैंने कल बताया था आपको, ए इक्वल बी का मतलब जो वैल्यू ए की है वही वैल्यू बी की है। आप ये क्वेश्चन में भी पढ़ते होगे। बट टॉलर देन अभिषेक, इसने बोला कि Anita is as just as tall as Siddhant but taller than Abhishek. इसका मतलब ये जो है ना सिद्धांत वो किससे बड़ा है, अभी लिख दिया मैंने यहाँ पे, क्योंकि ए में क्या हो जाता है, कंफ्यूजन हो जाता। तो बी से बी बड़ा है, देखो सबसे छोटा हो गया अभी, अभी से बड़ा सिद्धांत, सिद्धांत और अनीता की हाइट सेम, फिर उससे बड़ा यू, यू यानी आपका उपकार, और उपकार से बड़ा भरत। अब सबसे पूछा क्या गया है, then Siddhant is as tall as Upkar नहीं, एज शॉर्टर देन अनीता नहीं, शॉर्टर देन भरत नहीं। देखो भरत से तो छोटा है सिद्धांत, बिल्कुल है, शॉर्टर देन उपकार यस। तो इसने बोला है the Siddhant is as just tall as Upkar, shorter than Anita, taller than, अच्छा टॉलर देन भरत, भरत से तो टॉलर नहीं है, तो शॉर्टर देन उपकार आ जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर डी। देखो बी बड़ा है यू से, यू बड़ा है ए से, और ए और एस बराबर है, और ये बड़ा है अभी से। इसका मतलब सिद्धांत है वो अनीता के तो बराबर है, उपकार से छोटा है और भरत से भी छोटा है। तो ये वाला ऑप्शन सी वाला आपका कट हो जाता है कि टॉलर देन भरत, भरत से बड़ा हो ही नहीं सकता। लेकिन ऑप्शन नंबर डी आपका सही है कि शॉर्टर देन उपकार, यानी जो सिद्धांत है वो उपकार से छोटा है। ठीक है, क्योंकि अनीता जो है उपकार से छोटी है और अनीता और सिद्धांत की हाइट सेम है। आप ऐसे बोल सकते हो अगर इसकी सेवन फुट है तो इसकी सिक्स फुट है, इसकी फाइव पॉइंट फाइव फुट है, इसकी फाइव पॉइंट फाइव फुट है, इसकी फाइव फुट है, आप इस तरीके से मान सकते हो। तो सबसे छोटा अभी हो गया, इन दोनों की हाइट सेम, फिर उससे बड़ा उपकार, उपकार से बड़ा आपका भरत। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू हो गया। Third, Chetan is taller than Nitin, thirty second का टाइम, जल्दी से सॉल्व करो इसको। क्वेश्चन को खुद से पढ़ो कि Chetan is taller than Nitin, Harsh is shorter than Mayank, whereas Mayank is the taller than Nitin, Sneha is shorter than Mayank but taller than Nitin, and Harsh is taller than Sneha, who is the shortest. अब देखो जैसा क्वेश्चन क्वेश्चन बोल रहा है वैसा करते जाओ। Chetan is taller than Nitin, यानी जो सी है ना वो एन से बड़ा है, एन यानी नितिन, सी यानी Chetan. Harsh is shorter than Mayank, whereas Mayank is taller than Nitin. अब देखो जो मयंक है ना वो नितिन से तो क्या है, बड़ा है। Harsh is shorter than Mayank, अब जो हर्ष है वो किससे छोटा है, मयंक से छोटा है, इसका मतलब मयंक हर्ष से भी बड़ा है, यानी मयंक नितिन से भी बड़ा है और मयंक हर्ष से भी बड़ा है, और जो चेतन है वो भी नितिन से बड़ा है। अब यहाँ पे कंफ्यूजन होगा, अब आगे जो क्वेश्चन है वो क्लियर करेगा। Mayank is taller than Nitin, Sneha is shorter than Mayank. जो स्नेहा है वो मयंक से शॉर्टर है बट टॉलर देन नितिन। इसका मतलब जो स्नेहा है यानी मयंक किससे बड़ा हो गया, स्नेहा से, और स्नेहा किससे बड़ी हो गई, आपके नितिन से। तो ये आपका एक कंफ्यूजन दूर हो गया। And Harsh is taller than Sneha. अब जो हर्ष है ना वो स्नेहा से टॉलर है। अब हमें मयंक के बारे में नहीं बताया गया, इसका मतलब जो हर्ष है वो स्नेहा से तो बड़ा है। अब आप खुद देखो, चेतन नितिन से बड़ा है, जो मयंक है वो स्नेहा से बड़ा है और स्नेहा है वो नितिन से बड़ा है, हर्ष है वो स्नेहा से बड़ा है। इसका मतलब देखो सबसे छोटा कौन सा आ रहा है, नितिन आ रहा है। यहाँ भी देखो सब में कॉमन जो आएगा कि मयंक स्नेहा से बड़ा है, स्नेहा नितिन से बड़ा है। अब नितिन से छोटा अभी तक कोई हमें दिया गया नहीं है। और स्नेहा से बड़ा हर्ष है, स्नेहा से बड़ा हर्ष है तो बेटा हर्ष नितिन से बड़ा तो होगा ही होगा। चेतन भी नितिन से बड़ा है, इसका मतलब सबसे शॉर्टेस्ट कौन सा हो गया, सबसे शॉर्टेस्ट आपका नितिन हो गया। अब ऐसे में क्या होगा, कंफ्यूजन होगा आपको, बाकी इसमें ऑर्डर नहीं निकालना है क्योंकि इसमें आप ऑर्डर निकाल ही नहीं पाओगे, क्योंकि चेतन और मयंक के बारे में कोई रिलेशन गिवन नहीं है, है ना, और हर्ष और मयंक के बारे में रिलेशन यहाँ गिवन है, लेकिन तो एक्चुअल में हो क्या जाएगा, मयंक हर्ष से भी बड़ा है, हर्ष स्नेहा से बड़ी है और स्नेहा नितिन से बड़ा है, लेकिन यहाँ पर सी और एम का रिलेशन गिवन नहीं है तो हम टॉलेस्ट नहीं बता सकते इसमें, लेकिन शॉर्टेस्ट बता सकते हैं कि जो नितिन है वो सबसे शॉर्टेस्ट है। ठीक है, कहीं भी, भी कोई दिक्कत आती है आप बता सकते हो। क्वेश्चन नंबर फोर है, N is more intelligent than M. N है वो ज़्यादा इंटेलिजेंट है एम से, ज़्यादा के लिए सी वाला साइन यूज़ कर लेते हैं। M is not as intelligent as Y, इसका मतलब एम है ना वो वाई जितना इंटेलिजेंट नहीं है, इसका मतलब वाई से कम होगा, यानी जो वाई है वो एम से ज़्यादा इंटेलिजेंट हो गया। इस क्वेश्चन को समझना है इस वाली लैंग्वेज को कि not as intelligent as Y, इसका मतलब वो वाई जितना इंटेलिजेंट नहीं है तो वाई से कम हो गया, वाई से कम हो गया इसका मतलब वाई ज़्यादा इंटेलिजेंट हो गया किससे, एम से, और एन भी एम से ज़्यादा इंटेलिजेंट हो गया। अब आगे सुनो, X is more intelligent than Y, अब जो एक्स है वो वाई से भी ज़्यादा इंटेलिजेंट है, but not at as good as N, इसका मतलब जो एक्स है वो एन से कम इंटेलिजेंट होगा, क्योंकि इसने बोला गया है but not as good as N, इसका मतलब एन ज़्यादा अच्छा है, एन ज़्यादा अच्छा है, इसका मतलब एन ज़्यादा इंटेलिजेंट है किससे, एक्स से। तो आपके पास रिलेशन आ गया एन एक्स वाई एम, तो इसने बोला कि who is the most intelligent, most intelligent आपका क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी। ठीक है, इस वाले को एक बार अच्छे से पढ़े ना कि अगर उस जितना अच्छा नहीं है इसका मतलब उससे कम है, बस कम है इसका मतलब दूसरा वाला वो ज़्यादा हो जाएगा। आगे फाइव है, K is more beautiful than B, के है वो ज़्यादा ब्यूटीफुल है किससे, बी से। B is not as beautiful as Y, इसका मतलब बी है ना वो वाई जितना ब्यूटीफुल नहीं है, इसका मतलब जो वाई है वो बी से ज़्यादा ब्यूटीफुल है। J is not as beautiful as B और वाई, जो जे है वो बी या वाई जितना ब्यूटीफुल नहीं है, इसका मतलब जे इन दोनों से क्या हुआ, कम हुआ। देखो जो जे है ना तो बी जितना ब्यूटीफुल है, इसका मतलब वो बी से भी कम है, और ना वाई जितना ब्यूटीफुल है, तो सिंपल सी बात है वो दोनों से कम हो जाएगा। Whose beauty of the least degree, अब देखो आपको पता है के ना बी से बड़ा है, वाई ये बी से बड़ा है, तो हम मोस्ट ब्यूटीफुल तो नहीं बता सकते क्योंकि के और वाई में हमें कोई रिलेशन गिवन नहीं है, लेकिन बी किससे ज़्यादा ब्यूटीफुल है, जे से, इसका मतलब जे का क्या हो गया, लीस्ट ब्यूटीफुल हो गया, इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी जो आपका जे है वो आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है। सिक्स बोल रहा है कि Ujjwal is senior to Jagdish, Jagdish is senior to Arun, Arun is junior to Naman, Naman is senior to Jagdish, who is the most senior. अब देखो इसने बोला है Ujjwal is senior to Jagdish, यानी जो यू है वो सीनियर का मतलब बड़ा होता है, तो यू बड़ा है किससे, जगदीश से। Jagdish is senior to Arun, अब जो जगदीश है वो अरुण का सीनियर है, सिंपल सी बात। Arun is junior to Naman, Arun है ना वो जूनियर, नमन का जूनियर है, इसका मतलब नमन क्या हो गया, सीनियर हो गया किससे, अरुण से। अब देखो जे भी ए से बड़ा है और एन भी ए से बड़ा है, तो हमें आगे कोई और वो चाहिए होगा जो उनके बीच में कोई रिलेशन बताएगा। Naman is senior to Jagdish, अब देखो बोला गया है जो नमन है ना वो जगदीश का सीनियर है, इसका मतलब नमन जगदीश से बड़ा और आपको दे रखा है जगदीश ए से बड़ा। देखो ये दोनों ही फिट बैठ जाते हैं, अगर नमन जगदीश से बड़ा है, नमन जगदीश से बड़ा हो गया तो नमन अमन से बड़ा होगा ही होगा, अमन है ना अरुण से बड़ा होगा, और जो जगदीश है वो भी अरुण से बड़ा है, तो नमन जगदीश से बड़ा और जगदीश अरुण से बड़ा, तो नमन भी तो अरुण से बड़ा हो ही गया ऑटोमेटिक। अब आगे दे रखा है who is the most senior, Naman is senior to Jagdish. अब देखो नमन है ना वो इसका सीनियर है, अब आपको दे रखा है यू और एन में कोई रिलेशन आपको गिवन नहीं है, क्योंकि अगर नमन जो आपका उज्जवल है वो भी जगदीश का सीनियर है और जो नमन है वो भी जगदीश का सीनियर है, तो यहाँ पर कॉन्ट्राडिक्शन हो जाता है कि यू और एन में हम किसको बताएं कौन ज़्यादा सीनियर है, क्योंकि क्वेश्चन में इसके बारे में गिवन नहीं है। अगर यहाँ पे ये पूछता कि कौन सा जूनियर है तो आप बता देते हैं कि जो अरुण है वो आपका मोस्ट जूनियर है, लेकिन मोस्ट सीनियर बताने के लिए आपको यू और एन के बीच में कोई रिलेशन गिवन होना चाहिए, जो कि ऑप्शन में कहीं पे भी क्वेश्चन में, क्वेश्चन में गिवन नहीं है। तो आप ऑप्शन नंबर डी लगा सकते हो कि can not be determine.
क्यों? क्योंकि यू और एन के बीच में कोई भी आपका रिलेशन गिवन नहीं है। तो आप लगा सकते हो कि यहाँ पे जो आप कोई मोस्ट सीनियर है वो नहीं बता सकते, अगर मोस्ट जूनियर होता तो आप अरुण को टिक कर देते। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद फिर आपको आंसर देना है इसका। ठीक है, आगे दिया हुआ है among the five friends, five friends है Pankaj is elder than Neeraj and Abhishek, यानी जो पंकज है वो नीरज से भी बड़ा है और अभिषेक से भी बड़ा है। तो अभी तो पंकज वो है इन दोनों से बड़ा है। Robin is elder than Saurabh but not as old as Pankaj, इसका मतलब जो रोबिन है वो सौरभ से तो बड़ा है, रोबिन जो है वो सौरभ से तो बड़ा है but not as old as Pankaj, इसका मतलब वो पंकज से छोटा है। और ऊपर दे रखा था among the five friends Pankaj is elder than Neeraj and Abhishek, यानी जो पंकज है वो नीरज से भी बड़ा है और पंकज है वो अभिषेक से भी बड़ा है। अब इसके बीच में दे रखा हमें कौन किससे बड़ा है। Neeraj is younger than Saurabh but not as old but is not the youngest. Neeraj है वो सौरभ से क्या है, यंगर है। जो नीरज है वो सौरभ से क्या है, यंगर है, इसका मतलब सौरभ से छोटा कौन हो गया, नीरज हो गया। ठीक है, ठीक, okay, but not is the youngest, who is the eldest. अब देखो P है वो N से बड़ा है, P है वो A से बड़ा है, P है वो R से बड़ा है और R है वो S से बड़ा है। अब इसने दे रखा है कि जो N है ना वो छोटा है किससे, यंगर देन सौरभ, सौरभ से तो छोटा है बट नॉट द यंगेस्ट. अब हो सकता है यहाँ पे यंगेस्ट A हो, ठीक है, हो सकता है, अभी हमें कंफर्म नहीं है, लेकिन आपको ये कंफर्म हो गया कि who is the eldest, eldest कौन हो जाएगा आपका, P हो जाएगा, यानी पंकज आपका एल्डेस्ट हो जाएगा। और अगर इसने यहाँ बोल दिया ना कि नॉट द यंगेस्ट कौन, नीरज, इसका मतलब जो आपका ए, ए यानी कौन था आपका, अभिषेक, अभिषेक आपका क्या हो जाएगा, जूनियर। तो ये तो हो जाएगा आपका यंगेस्ट अगर क्वेश्चन में पूछता तो, और ये आपका हो जाएगा एल्डेस्ट। ठीक है, तो ये सबसे बड़ा हो गया और वो सबसे छोटा हो गया। क्वेश्चन नंबर सेवन हो गया आपका, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट। ठीक है, आगे है Devesh is taller than Ishan, जो देवेश है वो ईशान से बड़ा है। Shani is not as tall as Devesh, यानी शनि है वो देवेश से छोटा होगा बेटा, क्योंकि उसके बराबर नहीं है, तो देवेश से छोटा ही होगा कौन, Shani. As not as Devesh but is taller than Rohan, जो सनी के बारे में बोला गया है, सनी क्या है कि वो इतना बड़ा नहीं है देवेश जितना, बट वो रोहन से क्या है, बड़ा है। इसका मतलब जो सनी है वो रोहन से बड़ा है और देवेश से छोटा है, और जो देवेश है वो ईशान से टॉलर है। Ishan is also not as tall as Sunny, इसका मतलब जो ईशान है ना वो सनी से छोटा है, यानी सनी क्या हो गया, ईशान से बड़ा हो गया।
Sunny but not taller than, Ishan is not, is not tall as Sunny but taller than Rohan. इसका मतलब सनी ईशान, जो सनी ईशान है वो सनी से तो छोटा है बट रोहन से बड़ा है। और आपको पता है इससे बड़ा कौन है, इससे बड़ा डी है। तो फोर फ्रेंड्स में आपका ऑर्डर क्या हो गया, ये वाला हो गया। देखो दोबारा बताता हूँ कैसे। Devesh is taller than Ishan, Devesh Ishan से बड़ा है। Sunny is not tall as Devesh but taller than Rohan. जो सनी है वो रोहन से तो बड़ा है बट देवेश जितना बड़ा नहीं है, इसका मतलब देवेश से छोटा हो गया। फिर आगे दिया हुआ है Ishan is not tall as Sunny, इसका ईशान सनी से तो छोटा है but taller than Rohan, but taller than क्या है, रोहन। तो आपका ऑर्डर ऑटोमेटिक आ गया डी एस आई आर. इसका मतलब सबसे बड़ा आपका टॉलेस्ट हो गया आपका देवेश और शॉर्टेस्ट हो गया आपका रोहन। पूछा क्या गया है, हु इज द टॉलेस्ट, तो देवेश आपका टॉलेस्ट हो जाता, और अगर पूछा जाता आपका शॉर्टेस्ट तो शॉर्टेस्ट आपका रोहन होता। ठीक है, तो जो पूछा जाए वो आप बता सकते हो। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। यहाँ पे बात किया गया कौन पुअर है कौन रिचेस्ट है, कि M is poorer than D. अब देखो आप इंग्लिश में पढ़ते हो then कब आता है, जब कंपैरिजन करते हैं, और कंपैरिजन का मतलब क्या है कि एम गरीब है किससे, डी से। इसका मतलब डी अमीर हो गया किससे, एम से, एम ज़्यादा गरीब है। But not as poor as K, इसका मतलब एम डी से तो पुअर है पर उतना पुअर नहीं जितना के है, इसका मतलब के से तो कम ही पुअर है ये, इसका मतलब के से थोड़ा सा ज़्यादा अमीर हो गया ये कंपेरिजन में। इसने बोला है कि एम पुअर है किससे, डी से, poorer than D but not as poor as K, इसका मतलब के से तो ज़्यादा अमीर हो गया और एम से ज़्यादा अमीर कौन हो गया, डी हो गया। G is not as poor as M, जो जी है ना वो एम जितना पुअर नहीं है, इसका मतलब जी है वो एम से थोड़ा तो ज़्यादा क्या है, अमीर है। हु इज द पुअरेस्ट, अब देखो आपको पता है एम से छोटा के है, एम से बड़ा जी है, और डी और जी में कोई कंपेरिजन है नहीं, अभी हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन आपको ये पता चल गया कि जो सबसे पुअरेस्ट है वो आपका के हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। हमें जो क्वेश्चन पूछा जाता है बस उसके बारे में पता करना है। आपको बताया कि M is poorer than D, तो एम था वो पुअरर देन डी था, इसका मतलब डी थोड़ा सा अमीर हो गया किससे, एम से, इसका मतलब डी के पास ज़्यादा पैसा है किससे, एम से। फिर बोला गया है but not as poor as K, मतलब एम के पास किससे ज़्यादा पैसा है, के से। एम के पास डी से तो कम पैसा है लेकिन के से ज़्यादा पैसा है। G is not as poor as M, जो जी है वो एम जितना पुअर नहीं है, इसका एम से थोड़ा ज़्यादा पैसा है, इसका मतलब सबसे पुअर यही हो गया क्योंकि जो जी है वो एम से तो ज़्यादा ही ज़्यादा पैसा रखता है, तो सबसे कम पैसा किसके पास हुआ, के के पास हुआ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया। आगे टेन है कि four kids P Q R and S are up on the ladder. इसका मतलब कोई लेडर है, जैसे आप बोल सकते हो ऐसे फोर किड्स हैं, ठीक है।
ये आप ऐसे बोल सकते हो लैडर। अब कोई किस पोजीशन में वो हमें चेक करना है। P is further up the ladder than Q, इसका मतलब जो P है ना वो ऊपर है किससे, Q से। ठीक है, मैं ऐसे लगा सकता हूं कि P ऊपर है किससे, Q से। Q is between P and R, जो Q है ना वो P और R के बीच में, तो Q P और R के बीच में हो गया। अब सिंपल सी बात है, अगर P ऊपर है तो R नीचे हो जाएगा। S is the further up than P, अब जो S है ना वो P से भी ऊपर है, इसका मतलब S तो यहाँ हो गया, फिर P यहाँ आ गया, Q यहाँ आ गया और R आ गया, यहाँ आ गया। Then who is the third from the bottom. अब देखो बॉटम पे कौन है ये, तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। थर्ड पे कौन हो जाएगा आपका, P हो जाएगा, इसका ऑप्शन नंबर आपका A। ठीक है, यानी बॉटम पोजीशन पे थर्ड पे कौन हो गया, फर्स्ट पोजीशन पे ये, सेकंड पे ये और थर्ड पे ये, यानी ये बॉटम हो गया आपका वन। देखो बॉटम वन ही हो जाएगा एक बार, फिर ये टू, ये थर्ड और ये आपका फोर्थ, यानी टॉप मोस्ट पे तो आपका एस हो गया, बॉटम मोस्ट पे आपका आर हो गया, बीच में पी और क्यू है, इसके बीच में अगर पूछेगा कि ऊपर कौन है क्यू से तो पी है, और वो आपका क्वेश्चन में दे भी रखा है। ठीक है, फिर इलेवन है, टोटल कितने क्वेश्चन हमारे, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन। इलेवन है, A B C and D are climbing a ladder, C is standing ahead of D. इसका मतलब सी किससे ऊपर है, सी आपका डी से ऊपर है, तो सी यहाँ हो गया, डी यहाँ हो गया, हमने ऊपर मान के चल रहे हैं तो ऊपर वाला वो है। A is standing between B and D, अब देखो ए है ना वो बी और डी के स्टैंडिंग में है, तो ए यहाँ पे हो जाएगा और बी यहाँ हो जाएगा, यही पोजीशन बचती है बस। ए और अगर ए को आप बी और डी के बीच में करोगे तो who is standing at the second place from the bottom. अब देखो ए बी सी डी था, ये वाली पोजीशन होगी, तो उसने पूछा who is the second from the bottom, तो सेकंड पर कौन हो गया आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी ए हो गया। ठीक है, आगे है Riya is younger than Ram, जो रिया है राम से यंगर है, इसका राम क्या हो गया, बड़ा हो गया। Kishan is younger than Ram, Kishan है राम से तो यंगर है बट एल्डर देन रिया, इसका मतलब जो राम है वो किशन से तो बड़ा है और जो किशन है वो रिया से बड़ा है। ठीक है, Sandhya is elder than Sheetal and Ram both, Sandhya जो है ना वो राम और शीतल दोनों से बड़ा है, इसका मतलब संध्या सबसे यहाँ पे एल्डेस्ट हो चुकी है। Ram is younger than Sheetal, इसका मतलब राम से बड़ा कौन है, शीतल, और शीतल से बड़ा कौन है, संध्या।
तो ये आपका order हो गया कि संध्या किस सबसे बड़ी, रिया से बड़ा कृष्ण, किशन, किशन से बड़ा राम, राम से बड़ा संध्या जो थी वो शीतल और राम दोनों से बड़ी थी, लेकिन आपको बाद में देखा गया कि राम है ना यंगर है किससे, शीतल से, इसका शीतल बड़ा बड़ा हो गया किससे, राम से, और शीतल से बड़ा कौन है, संध्या। तो आपका order आपसे पूछा गया है कि who is the third youngest. अब देखो फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो थर्ड यंगेस्ट कौन सा हो जाएगा आपका, राम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा बहुत अच्छे से। आगे बढ़ते हैं, थर्टीन है, P is taller than Q, जो P है वो टॉलर देन है Q but shorter than R। लिख दो, P Q से तो बड़ा है लेकिन R से छोटा है। S is shorter than R, S है वो R से छोटा है बट टॉलर देन P, यानी जो S है वो R से तो छोटा है बट टॉलर देन P। अब देखो सिंपल सी बात है, P Q से बड़ा था तो S तो बड़ा ऑटोमेटिक होगा, इसका मतलब S इन दोनों के बीच में इंसर्ट हो जाएगा कि जो S है ना वो P से तो बड़ा है लेकिन R से छोटा है, इन दोनों के बीच में इंसर्ट कर दो। And T is shorter than R, और जो T है and T is shorter than R, जो T है ना वो R से छोटा है, इसका मतलब R इन सबसे बड़ा, R इससे भी बड़ा, तो R सबसे टॉलेस्ट हो जाएगा। तो who is the tallest, तो R is the tallest, option number D. ठीक है, फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, among P Q R S and T each one is having a different height, Q is shorter than only T, यानी Q है वो केवल T से छोटा है, बाकी किसी भी छोटा नहीं, बाकी सबसे वो बड़ा है। यानी आप ऐसे बोल सकते हो T यहाँ पे सबसे ऑटोमेटिक बड़ा हो गया है ना, और वो सबसे, इसलिए अब क्वेश्चन ने यहाँ पे बोल दिया ना Q is shorter only than T, इसका T, T सबसे बड़ा हो गया, उससे छोटा के Q है जो केवल T से छोटा है, इसका T सबसे बड़ा हो गया, तो ये टॉलेस्ट के बारे में तो पूछेगा ही नहीं, शॉर्टेस्ट के बारे में पूछा गया है। S is shorter than P and Q, who is among is the shortest. तो आपको बताना है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपके लिए एक होमवर्क हो गया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, Raman runs faster than Mohan but not as fast as Karim, यानी जो रमन है वो मोहन से तो फास्ट दौड़ता है बट not करीम, इसका मतलब करीम ज़्यादा फास्ट दौड़ता है रमन से और रमन फास्ट दौड़ता है मोहन से। Karim run faster than Suman but not as fast as Abhinav, who is the fastest, तो अभिनव ऑटोमेटिक आपका फास्टर हो जाएगा। पर आपको ये क्वेश्चन होमवर्क के लिए दे रहा हूँ, आपको पहले order बनाना है, क्या order होगा, और वो order आप कमेंट करके मुझे बताओगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और नेक्स्ट क्लास में क्या होगा आपका, ये जो मैंने क्वेश्चन कराए सारे के सारे, ये सारे के सारे order वाले हैं, है ना, इस क्लास के अंदर। अभी जो नेक्स्ट क्लास होगी वो इसमें हम वापस से यही क्लास करेंगे और उसमें हम केवल और केवल रैंकिंग के क्वेश्चन करेंगे, है ना, कि इसकी रैंकिंग ये थी और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट इतने थे, या फिर पूछ लेगा कि इसकी एक बच्चे की टॉप रैंकिंग बॉटम रैंकिंग क्या है, तो टोटल स्टूडेंट क्या है, और भी कई एक दो तरीके के क्वेश्चन बनेंगे, वो फिर हम नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स में देखेंगे। ठीक है, तो जैसे आज हमने order के एग्जाम्पल किए, वैसे ही कल हम केवल और केवल रैंकिंग के एग्जाम्पल करेंगे। ठीक है, तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए, नोट्स बनाते रहिए। ठीक है, tata, bye bye, take care.